हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग? मैं आपका नीलेश पिया बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video mein ham log सॉल्व करेंगे UP Board का class 10th का social science का। जी हाँ मेरे दोस्त, जो previous year paper है 2023 का जो पेपर है सामाजिक विज्ञान यानी social science का, उसे जिसका कोड आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो 825 EX है। ठीक है, तो अगर आपके पास ये पेपर है तो ठीक, अच्छी बात है, और नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं। चलो इसमें मैं इसका सोल्यूशन करा देता हूँ। और साथ में मैं आपको बता बताना चाहूँगा कि ये मानचित्र वाला इसमें प्रश्न आता है लास्ट में, आप जानते हो 10 मार्क का। तो यहाँ देखो मैंने ये मानचित्र निकाल रखा है, ऐसा ही कुछ आप लोग के बोर्ड एग्जाम में मानचित्र आपको मिलेगा। तो कैसे मानचित्र भरा जाएगा इसके सारे के सारे जो प्रश्न दिए हुए हैं इधर पीछे मानचित्र संबंधित मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये वाले आप जानते हो आ, कि मानचित्र संबंधित भी प्रश्न आता है, तो इनको भी भरकर मैं आपको इस मानचित्र में दिखाऊंगा। ठीक है, तो ये वीडियो काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, आपके बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए भी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आप जानते हो कि previous year से question same to same ditto एक तो फंसते हैं और एक तो आप ये इधर सीख भी जाओगे कि मानचित्र कैसे भरे। इसके लिए काफ़ी क्वेरी आ रही थी कि भैया हमें बता दो कि मानचित्र कैसे भरे। तो चलो आपका टाइम वेस्ट न करते हुए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूँ। बाकी बोलूँगा वही कि यार चैनल को अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। और इसके साथ साथ ही इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों में भी शेयर कर देना। तो चलो हम इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू कर दें इस पेपर के। सबसे पहले हम लोग खंड अ के अंतर्गत आप जानते हो कि इसमें आपके 20 मार्क के बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे, तो 20 मार्क के जो बहुविकल्पीय प्रश्न हैं उनको हम सबसे पहले सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, चलो इसको मैं जल्द जल्द से सॉल्व करवा देता हूँ। पहला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित नेताओं में से किसने, ठीक है, या निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया। देखो यार, अगर बीच में मुझे खांसी उसी आ जाए तो माफ़ करना, एक्चुअली तबीयत मेरी ख़राब चल रही थी तीन चार दिनों से, इसलिए वीडियो भी नहीं आ पा रहा था। आप सोच रहे होंगे कि नीलेश भैया मतलब काफ़ी छुट्टियां हो रखी हैं तो हम लोग की भी हो रखी है तो उन्होंने भी छुट्टी ले रखी है। ऐसा नहीं था, पीछे से मैं काफ़ी काम कर रहा था, आप लोगों के लिए काफ़ी वर्क कर रहा था, ये मैप वाला सब बना रहा था चीज़ें। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि मैं मज़े कर रहा था, आपसे ज़्यादा मैं मेहनत कर रहा हूँ। ठीक, चलो कोई दिक्कत नहीं, हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया? तो भाई वो ज्यूसेपे मैत्सिनी, आप सब लोग जानते हो यंग इटली और यंग यूरोप दो, इसने ये गुप्त संगठन बनाया। ठीक, याद रखना। फर्स्ट के बाद इधर सेकंड प्रश्न पे आ जाते हैं, इसको थोड़ा मैं फोल्ड कर लेता हूँ। सेकंड प्रश्न यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे अपने, यह क्या है यह है कि निम्नलिखित में से किसे अठारह सौ इकहत्तर में जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया? कैसर विलियम प्रथम, विलियम द्वितीय, फ्रेडरिक विल्हेम प्रथम या ऑटो बिस्मार्क। तो प्रश्न संख्या जो दो है इसका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा कैसर विलियम प्रथम। सामान्यतः इसका मतलब यहाँ पे नाम विलियम प्रथम दिया होता है, लेकिन कैसर विलियम प्रथम दे तो आप भड़कना मत, वही है। ठीक, चलो अगला प्रश्न थर्ड नंबर यहाँ पे देख लेते हैं। थर्ड नंबर प्रश्न क्या है कि सत्रह सौ नवासी में फ्रांस किस प्रकार का आ, फ्रांस का शासन था? ओके, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था? ओके, सीमित राजतंत्र, असीमित राजतंत्र, कुलीन तंत्र, लोकतंत्र। सही ऑप्शन हो जाएगा सीमित राजतंत्र। ठीक, उसके बाद चौथा प्रश्न, ब्रिटेन आ, ब्रिटेन में माफ करना ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? ओके, जनसंख्या में वृद्धि, कृषि उत्पादों में अधिकता, या फिर कार्न आयात पर नियंत्रण, या उद्योगपति एवं ये ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, उद्योगपति एवं शहरी लोगों का विरोध। ठीक है, अगला प्रश्न है पांचवा कि 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? ठीक है भाई, वो अमेरिका में आयोजित किया गया। ये बी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, कई बार क्वेश्चन को करा चुका हूँ। छह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा संघ सूची में है? संघ सूची मीन्स ऐसी सूची जिस पे मतलब केवल केंद्र सरकार कानून बनाती हो। तो देखो कौन सा विषय संघ सूची में है? प्रतिरक्षा, कृषि, शिक्षा, व्यापार। तो प्रतिरक्षा हो जाएगा, प्रतिरक्षा यानी वही रक्षा। ठीक है, रक्षा पे केवल केंद्र सरकार कानून बनाती है, हालांकि कृषि, शिक्षा, व्यापार पे केंद्र और राज्य सरकार मिलकर कानून बनाती है। तो ये आपका संघ सूची के अंतर्गत नहीं आएगा, प्रतिरक्षा संघ सूची के अंतर्गत आएगा। ठीक, उसके बाद चलो अगला छः के बाद सात नंबर प्रश्न देख लेते हैं कि श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है, कहने का मतलब कि किन की संख्या ज़्यादा है। तो उसमें आ, देखो तमिल दी है, ईसाई दी है, सिंगली दी है, तो मुस्लिम। तो सही ऑप्शन आपका ये सी वाला सिंगली। आ, सिंगली लोगों का एक समुदाय है, उनकी जनसंख्या ज़्यादा है। जैसे भारत में हिंदुओं की है वैसे ही श्रीलंका में सिंगलियों की है। ठीक, चलो आठवां प्रश्न है। आठवां प्रश्न स्क्रीन पे देख सकते हो कि निम्नलिखित देशों में से कहाँ संघात्मक शासन नहीं है। भारत में है, बेल्जियम में, संयुक्त राज्य में, देखो श्रीलंका में नहीं है। श्रीलंका में लगभग एकात्मक टाइप की सरकार है। ठीक है, पूरी पूरी शक्ति केंद्र सरकार के एक किसी एक व्यक्ति के पास होती है, इसलिए इसमें ज़्यादा अभी देखे होंगे, अभी मतलब इसमें मतलब बहुत लड़ाई भी हुआ था श्रीलंका में एक साल पहले। चलो आठवें के बाद नए नंबर नए नंबर प्रश्न पे चलते हैं। भाई यह प्रश्न क्या है कि महात्मा गांधी का विचार था। महात्मा गांधी का क्या विचार था? चार ऑप्शन दिया है कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता, धर्म का राजनीति से कोई संबंध नहीं, ऐसा तो नहीं है, धर्म और राजनीति अलग अलग है, ठीक है, या इनमें से कोई नहीं। तो देखो ये तीनों ऑप्शन नीचे वाले गलत है। इन, इन्होंने एक बुक लिखी, उसी अपनी बुक में कहा है कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। मतलब भाई धर्म और राजनीति साथ साथ एक तरह से चलती हैं, ये मतलब आ, इनका कहने का मतलब था। कहने का मतलब अच्छे वे में था, ऐसा नहीं कि बुरे वे में सांप्रदायिकता फैलाने में नहीं। मतलब कहने का मतलब ये है कि भाई राजनीति में सभी धर्मों को समान रूप से मतलब आ, जगह देनी चाहिए, सिंपल यही है। चलो अगला नौ के बाद हम लोग दस नंबर यहाँ प्रश्न देख लेते हैं यह प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है? पारदर्शी शासन, वैध शासन, उत्तरदायी शासन, इनमें सभी। तो ये सभी भाई, पारदर्शी शासन, वैध शासन, उत्तरदायी शासन सभी लोकतंत्र से संबंधित है। अगला प्रश्न देख सकते हो, प्रश्न संख्या ग्यारह नंबर यह है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार या सोपानी खेती की जाती है? भाई हरियाणा नहीं, पंजाब, उत्तराखंड, क्योंकि यहाँ पठा मतलब काफ़ी सारे पहाड़ हैं, ऐसे ढलान काफ़ी है, तो इसीलिए वहाँ पे सीढ़ीदार खेती की जाती है। अगला हम लोग बारह नंबर प्रश्न देख लेते हैं। यह प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी रबी फसल है? ओके, रबी की फसल हमें बताना है। चावल है, मोटे अनाज है, चना है या फिर कपास है। तो भाई रबी की फसल अभी अभी जो अब फसल बोई जाएंगी ना सारी की सारी, आ, वो आपकी रबी की फसल होगी। तो आपका चना हो गया या फिर मटर हो गया, इस टाइम देखो गेहूं हो गया, ये सब रबी की फसल के अंतर्गत आती है। अभी जो इस टाइम ये जाड़े के समय बोई जाती है धान काट कर, ठीक है। चलो अगला बारह के बाद तेरह नंबर हम लोग प्रश्न देख लेते हैं। मोनोजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? प्रश्न संख्या हम लोग की ये तेरह है। खनिज तेल, यूरेनियम, थोरियम, कोयला, सही ऑप्शन हो जाएगा सी थोरियम। उसके बाद चौदह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर आ, को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? ओके, चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है प्लास्टिक, मोटर गाड़ी, एल्युमिनियम, सीमेंट। ये हम लोग का प्रश्न संख्या चौदह है, ठीक है। इसका हम लोग का एक तरह से सही ऑप्शन निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है, वो सीमेंट होना चाहिए, ठीक है, यही होना चाहिए। एक्चुअली मुझे अभी ये दिक्कत है इस क्वेश्चन में कि कौन इसका ऑप्शन सही होगा, ऐसे यही होना चाहिए, आप थोड़ा देख भी लेना, ठीक है। चलो आ, एक बार देख लेता हूँ मैं, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? चूना पत्थर को, हाँ सीमेंट ही हो जाएगा, क्योंकि उसी से एक तरह से सीमेंट का निर्माण किया जाता है। चलो ये सी वाला ही होगा। चौदह के बाद पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से, ये मानव विकास लिहाज मतलब ये मानव विकास एक इंडेक्स आता है, ठीक है, तो उसके हिसाब से कह रहा है कि देश किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका या नेपाल। तो भाई श्रीलंका की, ठीक है, ये सी वाला ऑप्शन क्वेश्चन नंबर जो पंद्रह है, ठीक है, उसका सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। उसके बाद पंद्रह के बाद सोलह नंबर प्रश्न देख लेते हैं। सोलह नंबर प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज धात्विक है, यानी जिसमें धातु पाई जाती हो। अभ्रक, कोयला, लौ, भाई लौ अयस्क यानी लोहा, सिंपल, यही से इसमें ही तो धातु पाई जाती है, ठीक, धातु ही है एक तरह से ये। पंद्रह सोलह के बाद सत्रह नंबर प्रश्न, यह क्या है कि एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन डाट डाट में सम्मिलित है। किसमें सम्मिलित है भाई? प्राकृतिक प्रक्रिया से जिसका उत्पादन किया जाए तो वो प्रारंभिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। देखो प्राकृतिक प्रक्रिया के हिसाब से जो भी चीज़ें की जाती है वो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आती है और यही क्षेत्र सबसे अधिक रोजगार भी देता है लोगों को। बाकी प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक ये क्षेत्र क्या होता है इसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। लॉन्ग आंसर टाइप जब क्वेश्चन पढ़ूंगा तो इनके बारे में मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में ये आता है।
कि प्राथमिक द्वितीयक क्षेत्रक पर और तृतीयक क्षेत्रक पर टिप्पणी लिखी ऐसे कर कर, ठीक। चलो तो ये सत्रह नंबर प्रश्न हो गया। इधर अब हम लोग आ जाते हैं, आगे के प्रश्नों को कर लेते हैं, एक मिनट। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हो, प्रश्न संख्या जो अठारह है वो क्या है कि एंथ्रासाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है। ओके, एंथ्रासाइट का हमें संबंध बताना है कि किस खनिज से है, लौह अयस्क से, बॉक्साइट से, कोयला से या फिर सोना से। ये हम लोग का प्रश्न संख्या अठारह हो जाएगा। तो भाई एंथ्रासाइट का संबंध आपका लौह अयस्क से है, सीधे सीधे आप लोग याद रखना, ठीक है। ये हम लोग की आ, नहीं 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 माफ़ करना, कोयला से है, कोयला, ठीक है, इसका प्रूफ कोयला है। एंथ्रासाइट का संबंध किससे है भाई, कोयला से। सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा प्रश्न संख्या अठारह के लिए। उसके बाद प्रश्न संख्या जो उन्नीस है वो है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना की गई। देखो बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना एक तरह से देखा जाए तो वो तो आपका लगभग उन्नीस सौ सत्तर में ही हो गया था, ठीक है, लेकिन ये पूरी तरह से मतलब वर्क ना लगभग पूरे देश में अठारह सौ तिरालीस तिरासी में आ, करना प्रारंभ किया। तो आप कहीं देखोगे इधर उधर नेट पे सर्च करोगे तो ये आपको दिखाई देगा, लेकिन स्थापना एक तरह से काम करना इसने उन्नीस सौ सत्तर में शुरू किया था, तो इसकी स्थापना हम यही मानेंगे, सी वाला इसका राइट ऑप्शन होगा, ठीक। चलो आ, उसके बाद बीस नंबर प्रश्न है, यह क्या है कि सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों को का वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस आधार पर निर्धारित किया जाता है। ओके, ये तो उद्यमों का स्वामित्व कई बार मैं आपको करा चुका हूँ प्रश्न, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने क्या किया अब तक बीस एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस जो क्वेश्चन है previous year paper का उसे सॉल्व कर लिया। इसमें से देखना कई सारा क्वेश्चन आपके पेपर में फंसेगा, तो इन सबको आप क्लियर कर लेना, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ हम लोग का खंड ब आता है और खंड म में आप लोग जानते हो कि एक वर्णनात्मक प्रश्न फर्स्ट रहेगा और इसमें जो प्रश्न रहेंगे उनको 80 शब्दों में लिखना होगा और प्रत्येक प्रश्न चार चार मार्क का रहेगा। प्रश्न तो आठ रहेंगे, जैसे एक देखो प्रश्न है इसमें अथवा कर कर एक प्रश्न है, दोनों में इसको ये करना है, ये करो ये करो, और हर एक प्रश्न में ऐसा चार है, इसी तरह प्रश्न दिया है, हर एक प्रश्न में ऐसा दिया हुआ है अथवा अथवा, यानी आपको आठ प्रश्न दिया है उसमें से चार करना है, प्रत्येक प्रश्न चार चार मार्क का, यानी यहाँ से सोलह मार्क आपको मिलेगा। तो इसको मैं अभी सॉल्व नहीं करवा रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, इसको मैं अच्छे से देखो कभी कभी उल्टा बोल दे रहा हूँ तो माफ़ करना, खांसी टाइप की आने लग रही है, ठीक है, कंट्रोल मैं कर रहा हूँ। तो देखो ये इसको ना ये मैं पूरा पूरा ये सॉल्व कर रहा हूँ, अच्छे से इनका आंसर लिख रहा हूँ और जल्दी आपको जो हमारी एप्लीकेशन है U P M S P study कर कर, ठीक है, उस पर आपको इसका सॉल्यूशन विथ पीडीएफ आपको और वीडियो के साथ भी एकदम अच्छे से वीडियो के साथ भी मिल जाएगा हमारी ये जो एप्लीकेशन है इस पर, ठीक है। इस आ, अभी तो अक्टूबर समाप्त होगा, नवंबर के अंत तक, ठीक है, नवंबर के अंत तक मैं पूरा सारे सब्जेक्ट का, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, मैथ हो गया, साइंस हो गया, social science, सारे सब्जेक्ट का और सारे सारे सेट का, आप जानते हो कि जैसे UP Board ka paper होता है तो मान लो एसएसटी का पेपर है तो पूरे यूपी में सात प्रकार का एसएसटी का पेपर सात सेट का होता है। तो सातों सातों सेटों का मैं जो previous year paper है उसको सॉल्व कर रहा हूँ। तो इस एप्लीकेशन पे आपको जल्द मिल जाएगा, आप ये अभी से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। यहाँ पे अभी बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, आप इससे तब तक स्टडी करो और बाद में तो भाई ये जब मैं दे दूंगा आपको वहाँ पे तो फिर आप पढ़ते रहना, ठीक। अभी मैं इसको तैयार कर रहा हूँ। चलो, तो ये आप लोग का चार चार मार्क वाला प्रश्न क्लियर। उसके बाद अभी इसको मैं सॉल्व नहीं करा रहा हूँ, यहाँ केवल बता दे रहा हूँ कि कैसा प्रश्न आएगा। और वर्णनात्मक प्रश्न सेकंड में आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन रहेगा, छः छः मार्क वाला, इसमें भी सेम उसी तरह रहेगा, पाँच छः सात इसी तरह कर कर, और प्रत्येक में अथवा यानी आठ प्रश्न रहेगा, उसमें से केवल चार को आपको करना होगा, चार का आंसर देना होगा, तो छः छः होगा चौबीस मार्क यहाँ से आपका मिलेगा, ठीक। तो इस प्रकार ये वर्णनात्मक प्रश्न सेकेंड रहेगा। और उसके बाद अंत में आपका दस मार्क का यहाँ पे मानचित्र संबंधित प्रश्न रहेगा। तो चलो ये मानचित्र संबंधित प्रश्न है, इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। इसको हम, मैं आपको दर्शा कर भी दिखाता हूँ। देखो यहाँ पे नौ का ए है और यहाँ पे नौ का ये बी है, ठीक है। ये देखो आपका ये जो पांच प्रश्न होता है ना, ये आपका देखो ये वह स्थान जहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ओके, मतलब ये आपका हिस्ट्री से है, इतिहास से है, और ये वाला आपके भूगोल वाले पार्ट से होता है। आपका जो और दो मतलब बुक से एक तरह से, एक वो पॉलिटी वाला, राजनीति वाला, और एक अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स वाला, उससे आपका मानचित्र संबंधित प्रश्न नहीं आता है, केवल दो पार्ट से आता है, हिस्ट्री यानी इतिहास से और जियोग्राफी यानी भूगोल वाले पार्ट से, ठीक, पाँच पाँच दस मार्क का। तो चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं। बाकी यहाँ ये दृष्टिबाधित परीक्षा परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र में दर्शाना नहीं होता है, केवल इसका शायद I think answer लिख देना होता है, तो पता नहीं ये किसके लिए देता है, मुझे आइडिया नहीं है इसके बारे में। चलो आपको ये सॉल्व करना होता है, इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं और मानचित्र में दर्शा भी लेते हैं। देखो आपको कुछ इस प्रकार का, देखो मैंने दो मानचित्र लिया हुआ है, आपको ऐसे ही मतलब मानचित्र मिलेगा, वो कॉपी टाइप का रहेगा और ऐसे मतलब वो नत्थी टाइप का रहेगा, आपको इधर एक मानचित्र रहेगा और इधर एक मानचित्र रहेगा, ठीक है। तो वो तो आपको एग्जाम में मिलेगा ही मिलेगा, ठीक। आपको घर से कोई मानचित्र ले होकर नहीं जाना है, वो आप बोर्ड एग्जाम देने जाओगे तो वहीं पे आपको ये मानचित्र ऐसा मिल जाएगा, ठीक है। तो दो रहेगा तो एक पे आपको इसको दर्शाना होगा और एक पे इसको दर्शाना होगा। तो चलो मेरे पास दो ये मानचित्र हैं, दोनों पे हम लोग दर्शाते हैं। देखो आपको एग्जाम में हो सकता है ना, यहाँ पे ये मेरे द्वारा खुद बनाया गया ये पूरा पूरा ये है, ठीक है। आपको बोर्ड एग्जाम में यहाँ केवल रोल नंबर भरने को मिलेगा, ठीक है। नेम आप जानते हो कि भरना नहीं होता है, तो यहाँ केवल रोल नंबर ऊपर ऑप्शन रहेगा। हालांकि आपका प्री बोर्ड होगा तो उसमें आपको यहाँ नेम भी भरने को आएगा, ठीक है। तो जो भी आपका यहाँ पे नाम हो भाई आप भर देना, और जो भी रोल नंबर हो आप यहाँ पे भर देना प्री बोर्ड में। बोर्ड एग्जाम में तो केवल यहाँ पे आपको रोल नंबर आपका भरने को आता है, तो आप रोल नंबर भर देना, ठीक। अब चलो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, इसको दर्शाते हैं मानचित्र में। सबसे पहला यहाँ पे प्रश्न क्या है कि वह स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ। अब देखो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सितंबर 1920 में यहाँ बोला जा रहा है, ठीक है। याद रखना सितंबर 1920 में ना जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी उसकी आ, मतलब आ, जो अधिवेशन हुआ था वो कलकत्ता में हुआ था भाई। कहाँ हुआ था? कलकत्ता में। काफ़ी सारे लोग इस क्वेश्चन में कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। तो चलो इसको मैं आपको एकदम डिटेल में बता देता हूँ। एक इसका दिसंबर में भी अधिवेशन हुआ था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन, वो आपका नागपुर में हुआ था। तो इसलिए दिसंबर 1920 में, तो 1920 में दो अधिवेशन, एक सितंबर 1920 में जो कलकत्ता में हुआ था और एक दिसंबर 1920 में जो नागपुर में हुआ था। क्लियर है? तो यही दोनों याद रखना। अब देखो यहाँ सितंबर दे दिया, आप कहोगे कि अगर हमें आ, मतलब यहाँ पे ये सितंबर न लिखे, ऐसे क्वेश्चन पूछ दे कि वह स्थान जहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन 1920 में हुआ, तो आप दोनों में से कहीं भी आप मानचित्र में दर्शा सकते हो, चाहे नागपुर चाहे कलकत्ता, ठीक है, क्योंकि वहाँ स्पेसिफिक नहीं बोला है। यहाँ स्पेसिफिक बोला है कि सितंबर 1920, तो सितंबर 1920 में कलकत्ता में एक स्पेशल अधिवेशन हुआ था। तो चलो इसको हम लोग दर्शा लेते हैं। ये रहा हम लोग का इधर, एक मिनट, ये हम लोग का रहा मानचित्र। चलो इसमें मैं आपको दर्शा कर दिखाता हूँ। अब कलकत्ता कहाँ स्थित है भाई? तो कलकत्ता भाई जानते हो कि पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में स्थित है। अब पश्चिम बंगाल जो आपका राज्य है वो कहाँ है, इस पूरे के पूरे मैप में आपको पहचानना पड़ेगा। तो देखो आप सबसे पहले मैं आपको बोलूँगा, आप अपने फ़ोन से गूगल से एक अपना इंडियन मैप डाउनलोड कर लेना और वहाँ पे आप अच्छे से एनालिसिस कर लेना सारे स्टेट्स का कि कौन सा स्टेट किधर पड़ेगा। अगर आपको केवल स्टेट मालूम रहता है, राज्य मालूम रहता है, तो आप इस मतलब मानचित्र वाले प्रश्न को कर जाओगे। जैसे आपसे पूछा जाए कि हाँ भाई यहाँ उत्तर प्रदेश बताओ कहाँ है, इसमें उत्तर प्रदेश यूपी कहाँ है, तो हाँ भाई ये यूपी है। बताओ भाई इसमें आ, आपका केरला कहाँ है, तो आप नीचे आ जाओ कह दो कि भाई यहाँ ये केरला है। ऐसे तमिलनाडु कहाँ है, ये तमिलनाडु है। ऐसे मतलब आपको पूरा ये याद होना चाहिए, ठीक, ये मैप। बाकी मैं एनालिसिस कराऊंगा, आपको याद भी करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो अभी जो प्रश्न पूछ रहा है उसको हम लोग दर्शाते हैं। वह स्थान जहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सितंबर उन्नीस सौ बीस में हुआ, तो वो है कलकत्ता। तो कलकत्ता यहाँ पे देखो, कलकत्ता कहाँ है भाई? पश्चिम बंगाल। देखो यहाँ पे पश्चिम बंगाल है, ये आपको जो दिख रहा है ना, देखो ये जो चटकार से दिख रहा है, आप जानते हो मैप में आप देखते होगे यहाँ पे ये खाली सा जगह रहता है। मैप इधर हम लोग का आता है, जैसे ये देखो ये आ रहा है ना, ऐसे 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 जाकर और ऐसे ऐसे ये ये बॉर्डर ये जा जा रहा है ना, ये बॉर्डर ऐसे ये ये वाला, ठीक है, ये इधर चला आता है। ये वाला एरिया खाली रहता है। ये वाला एरिया खाली क्यों रहता है ये वाला एरिया? क्योंकि भारत का एरिया नहीं है। यही क्या है, यह आप लोग याद रखना, यह बांग्लादेश है, ठीक है। यह क्या है, यह बांग्लादेश है, क्लियर। तो इसलिए यहाँ पे खाली रहता है हम लोग का मैप इधर। अब इधर की जो एरिया हो गई, इधर वाला, ये हम लोग का इंडिया का आ, मतलब सब एरिया है। तो यहीं पे ये बांग्लादेश से सटा हुआ, ये देखो ये ये एक बॉर्डर यहाँ पे ये जा रहा है, ये देखो ये जो बॉर्डर जा रहा है ना इधर से, और देखो ये पूरा उधर नीचे इधर इधर ऐसे आकर इधर यहाँ तक यहाँ तक ये बॉर्डर यहाँ आकर ख़त्म हो रहा है, ठीक है।
तो यहाँ से लगाइए यहाँ तक जो पूरा ये जगह है, यही क्या है, पश्चिम बंगाल है। यही क्या है भाई, यही हम लोग का पश्चिम बंगाल है, ठीक। अब देखो पश्चिम बंगाल में आपका कोलकाता कहाँ पड़ेगा, इधर पड़ेगा भाई, यहाँ पड़ेगा, यहाँ पड़ेगा। तो यही आपको थोड़ा याद रखना है, आपको कोलकाता यहाँ पे पड़ेगा, यहाँ पे पड़ेगा, ठीक है। तो आपको अब कैसे दर्शाना है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में देखो यह चिन्ह दिया है कि इस चिन्ह द्वारा नाम सहित आपको दर्शाना है, इस चिन्ह द्वारा, इन सबको एक ही चिन्ह द्वारा दर्शाना है, क्योंकि यह प्रश्न में ही दे दिया है। तो ये चिन्ह यहाँ पे आप कलकत्ता, पहले का आंसर क्या है, कलकत्ता, तो यहाँ पे आप लिख दो। यहाँ पे सबसे पहले तो ये ऐसे दर्शा दो भाई, ऐसे जैसे बोला है, ठीक है, अच्छे से ऐसे चिन्ह बनाने को चिन्ह आपने बना दिया। और उसके बाद ये चौथे का आंसर है, फर्स्ट का आंसर है। आप दर्शाने के साथ साथ आपको नाम भी लिखना होता है, तो यहाँ लिख दो ये फर्स्ट का आंसर है, फर्स्ट, और इसका आंसर क्या है, कलकत्ता। तो यहीं पे ऐसे कलकत्ता लिख दो, क्लियर। तो ये आपका फर्स्ट प्रश्न हो गया। अब देखो यहाँ पे काफ़ी सारे लड़के बोलेंगे कि क्या सर हम ऐसे तीर लगाकर और कलकत्ता इधर बाहर नहीं लिख सकते हैं, तो लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे, ऐसे यहाँ पे तीर दिखाकर यहाँ फर्स्ट और यहाँ बाहर भी लिख सकते हो कि हाँ ये कलकत्ता है, लेकिन ये ज़्यादा बेटर नहीं रहेगा, ये यहीं पे फर्स्ट डालकर यहीं पे लिख दो कलकत्ता, तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। चलो तो ये आपका फर्स्ट प्रश्न हो गया। अब देखो ये आपको बाउंड्री वाउंड्री नहीं खींचना होता है, मैंने तो आपको ऐसे ही खींच कर दर्शा दिया, नहीं तो ये गाँव माउज हो जाएगा। केवल आपको ऐसे यहाँ पे दर्शा कर यहाँ पे फर्स्ट लिखकर कलकत्ता लिख दिया जाता है, ठीक। ये बाउंड्री वाउंड्री आपको हाईलाइट नहीं करना होता है, मैं तो आपको ऐसे ही हाईलाइट कर कर भी दिखा रहा था कि क्या कोलकाता कौन सा है और कौन सा बांग्लादेश है, क्योंकि यहाँ काफ़ी कन्फ्यूजन होती है पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में। अब देखो यहाँ पे सेकंड प्रश्न क्या बोल रहा है उसको करते हैं। वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी ने, आ, ने नमक कानून तोड़ा। भाई नमक कानून उन्होंने कहाँ तोड़ा, तो दांडी में तोड़ा, ठीक है। दांडी अपने अहमदाबाद साबरमती आश्रम से यात्रा कर कर शायद 200 पता नहीं कितने किलोमीटर, एक्चुअली दो सौ सैंतालीस कितने किलोमीटर की 24 दिनों की यात्रा कर कर वे अहमदाबाद से इधर दांडी आए और यहीं पे उन्होंने नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा। तो दांडी कहाँ पे स्थित है, देखो ये वाला गुजरात है, ये मैप में ये ये वाला जो एरिया है ना, ये यहाँ पे ये जो ये जो पूरा का पूरा ये बॉर्डर दिख रहा है, ठीक है, देखो इधर वाला ये वाला जो पूरा पूरा बॉर्डर दिख रहा है, तो ये आपका गुजरात है। गुजरात में यहाँ पे पड़ता है डांडी, ये समुद्र है, ठीक है, अरबियन सी, इसी के यहाँ पे किनारे इन्होंने नमक आ, मतलब बनाया था एक तरह से। तो इसको आपको चिन्ह द्वारा दर्शाना है, किस चिन्ह द्वारा, ये बोला है इस चिन्ह द्वारा, तो ऐसे इस चिन्ह द्वारा आप ऐसे इसको दर्शा दो। और ये चौथे प्रश्न का उत्तर है, ये भाई सेकंड प्रश्न का उत्तर है, तो यहाँ पे आप लिख दो सेकंड, और यहाँ आप इसका उत्तर क्या है भाई, तो दांडी, तो यहाँ पे लिख दो आप क्या, दांडी, सिंपल ऐसे लिख दो, आपका काम हो गया, सेकंड प्रश्न का उत्तर हो गया। आपने दर्शा भी दिया और नाम भी लिख दिया, ठीक है। तो दर्शाने का आधा मार्क और नाम लिखने का आधा मार्क, एक मार्क आपको मिल जाएगा। उसके बाद थर्ड प्रश्न है यहाँ पे कि वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग की घटना घटी। ओके, जलियांवाला बाग की घटना कहाँ घटी भाई, आप सब लोग जानते हो कि भाई पंजाब जो राज्य है उसके अमृतसर में। कहाँ? अमृतसर में। तो अमृतसर हमें दर्शाना है। तो सबसे पहले तो अमृतसर कहाँ स्थित है? पंजाब में। तो हमें पंजाब खोजना पड़ेगा। अब पंजाब देखो, पंजाब हम लोग का कहाँ है? तो पंजाब हम लोग का यहाँ पे है। पंजाब हम लोग का यहाँ पे, ये वाला जो बाउंड्री दिख रही है ना पूरा का पूरा, ये पंजाब राज्य का है, ये वाला पंजाब है। तो ये यहाँ पे <clears throat> Amritsar हमें ढूंढना है। अब अमृतसर यहाँ पे देखो, यहाँ पे स्थित है अमृतसर। अब आप दर्शा दोगे यहाँ पे तो गलत ना हो जाएगा, तो इसलिए थोड़ा प्रैक्टिस भी चाहिए। तो हम लोग का अमृतसर यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने दर्शा दिया, ठीक है। एक मिनट यार, खांसी आ रही है, ओके <clears throat> माफ़ करना, सॉरी, ओके हाँ, चलो यार माफ़ करना, काफ़ी तबीयत थोड़ी मेरी ख़राब है, चलो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ हमने दर्शा दिया कि चिन्ह द्वारा दर्शाना था, एक गोला और उसके अंदर एक मतलब ऐसे, ये देखो थोड़ा मैं गलत भी बना दिया, ऐसे कर कर उसके अंदर ऐसे बिंदु टाइप का जो ये चिन्ह है ना यहाँ पे दिया है, उसी चिन्ह द्वारा यहाँ पे दर्शाना है सबको। तो ये थोड़ा मैंने गलत दर्शा दिया, ये हम मैंने सही दर्शाया था। तो ऐसा ही आपको यहाँ पे भी बनाना है, ठीक। और यहाँ पे ये क्या है भाई, थर्ड वाले प्रश्न का आंसर है। और वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग की घटना घटी, तो कहाँ घटी? पंजाब के अमृतसर में। तो ये अमृतसर नामक जगह है। तो यहाँ पे लिख दोगे सबसे पहले तो थर्ड की, ये थर्ड का उत्तर है और उत्तर क्या है? अमृतसर। तो ऐसे यहाँ पे लिख दोगे अमृतसर, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया, क्लियर है। ये आपका किसका आंसर हो गया? थर्ड वाले प्रश्न का। अब उसके बाद देखो चौथा प्रश्न क्या बोल रहा है कि वह स्थान जहां महात्मा गांधी का किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ। भाई किसान सत्याग्रह आंदोलन कहाँ हुआ महात्मा गांधी का? भाई वो हुआ था, आप सब लोग जानते हो कि ये चंपारण में हुआ था। चंपारण में सबसे पहले यही आंदोलन गांधी जी के द्वारा हुआ था अफ्रीका से आने के बाद। और चंपारण कहाँ स्थित है भाई? चंपारण बिहार में स्थित है। और आज मैं आपको बता दूं कि उस टाइम एक ही मतलब ये चंपारण था, मतलब पूरा का पूरा ये जिला, आज ये दो जिलों में विभाजित है। एक पूर्वी चंपारण बोला जाता है और एक पश्चिमी चंपारण, ठीक है। ये दो जिले हैं। तो आप कहोगे कि कहाँ पे ये स्थित है, तो चलो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ पे स्थित है। यहाँ पे देखो, ये हम लोग का ये जो पूरा आपको एरिया दिख रहा है ना, ये बड़ा वाला, ये यूपी है। यहाँ पे देखो ये हम लोग का ये आ रहा है ना, तो ये हम लोग का भारत का असली मतलब ये, ये बाउंड्री है, ठीक है। ये हम लोग का बाउंड्री है, ये वाला, ये वाला जो है ना, ये आपका नेपाल है, ठीक है, ये नेपाल है, क्लियर। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखना, ये नेपाल है तो इसको आपको छोड़ देना। ये बड़ा वाला जो दिख रहा है ये हम लोग का यूपी है, और यूपी के साइड में ही इधर ये बिहार पड़ता है, ठीक है। और बिहार के इधर साइड में ये पश्चिम बंगाल। तो देखो यहाँ बिहार आपका आ गया, तो बिहार का ये जो यूपी से सटा हुआ ये जो बाउंड्री है, देखो ये बाउंड्री सटा हुआ है ना यूपी से ये वाला, तो यहीं पे, यहीं पे चंपारण जिला है, यहीं पे ये इतने में ये चंपारण जिला है, पहले था लेकिन अब ये दो जिलों में विभाजित हो गए, एक यहाँ मतलब एक यहाँ इसको, एक ये पश्चिमी चंपारण हो गया और ये पूर्वी चंपारण हो गया। तो आप कहोगे कि गांधी जी कहाँ आए थे भाई, तो गांधी जी यहीं पे मतलब पूर्वी चंपारण में यहाँ पे आए थे। तो आपको यहीं पे आपको दर्शा देना है। यहाँ पे आपको किस चिन्ह द्वारा दर्शाना है, ये चिन्ह हमें दिया है, तो इस चिन्ह द्वारा यहाँ पे आपको ऐसे यहाँ पे दर्शा देना है। और यहाँ ये किस प्रश्न का उत्तर है भाई, फोर्थ नंबर प्रश्न का, फोर्थ नंबर प्रश्न का, तो आप यहाँ फोर्थ लिख दोगे और यहाँ पे इसका उत्तर क्या लिख दोगे, चंपारण, ऐसे। तो ये आपका फोर्थ का आंसर हो गया, क्लियर। अब चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि वह जिला जहाँ चौरी चौरा की घटना घटी। ओके भाई, चौरी चौरा का घटना के हमें बता, बारे में बोल रहा है, तो चौरी चौरा की घटना कहाँ घटी भाई, ये चौरी चौरा नामक जगह पे घटी। ये आपका गोरखपुर, गोरखपुर में स्थित है, गोरखपुर के पास ही स्थित है एकदम। ये आज ये शायद तहसील है इस टाइम पे, ठीक है। तो वह जिला जहाँ चौरी चौरा की घटना घटी, हमें जिला का नाम पूछ रहा है, तो गोरखपुर में घटी। तो गोरखपुर कहाँ पड़ेगा भाई, ये हम लोग का पूरा पूरा, ये हम लोग का यूपी है, यूपी की ये पूरी पूरी बाउंड्री है, ठीक है। तो गोरखपुर देखो यहाँ पे आपका गोरखपुर पड़ता है यहाँ पे, और गोरखपुर को तो भाई सब लोग जानते हो, योगी जी महाराज के कारण ये हम लोग का पूरे यूपी में गोरखपुर फेमस है, ठीक है, जो हम लोग के मुख्यमंत्री हैं अभी उनके कारण। तो गोरखपुर यहाँ पड़ेगा। गोरखपुर को बताने के बारे में कोई जरूरत नहीं, ऐसा नहीं है कि सभी लोगों ने नाम नहीं, नहीं सुना होगा, सब लोगों ने सुना होगा। तो यहाँ पे गोरखपुर है, आपने जो चिन्ह दिया था उसके द्वारा आपने दर्शा दिया यहाँ पे, ठीक है। और साथ में इसका आपको नाम लिखना है, तो इसका नाम क्या है, आ, गोरखपुर। तो ये पांचवें का आंसर है, तो भी, और यहाँ लिख दो, मतलब वही रोमन अंक में भी यानी पाँच, और यहाँ पे लिख दो कि ये आपका क्या है, ये गोरखपुर है। तो इस प्रकार आपने पांच, आ, मतलब ऐसे मतलब पांचों क्वेश्चन को दर्शा दिया, पांचों क्वेश्चन का आपने दर्शा दिया, साथ में उनका नाम भी लिख दिया। तो इन सब का बस इसमें इतना ही करना होता है, इनका आपको पाँच मार्क मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आपको दर्शाया जाता है मानचित्र में चीज़ों को। देखो मैंने काफ़ी धीरे धीरे बताया क्योंकि ये पहली बार मैं आपको मानचित्र में दर्शाना बता रहा हूँ, तो इसलिए मैं धीरे धीरे काफ़ी आपको बताया। नेक्स्ट वीडियो से आ, मैं थोड़ा तेज़ी कर दूंगा बताने में आपको, ठीक है। फर्स्ट वीडियो ये थी, इसमें बता रहा था, इसलिए थोड़ा मैंने टाइम लिया। अब एक मिनट मेरा गला बैठ रहा है तो एक मिनट, ओके चलो माफ़ करना, थोड़ा ये दिक्कत आ रही है। एक्चुअली मैं बताया जैसा शुरू में कि मेरा तबीयत ख़राब है, तो ये हम लोगों ने हिस्ट्री वाला सारा का सारा दर्शाना सीख लिया, कैसे दर्शाया जाता है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो सबको आपको याद होना चाहिए, और कहाँ कहाँ ये चीज़ें हैं ये भी या, याद होना चाहिए। इसमें से देखना जरूर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, ठीक। अब चलो इसमें जो ये भूगोल वाली चीज़ें हैं उसको हम लोग दर्शाते हैं मानचित्र में, ठीक है। देखो इसको भी आपको दर्शाना होता है और नाम भी लिखना होता है। अब इसको अलग अलग चिन्ह द्वारा दर्शाना होता है। जैसे यहाँ पे देखो हर एक क्वेश्चन के लिए अलग अलग चिन्ह दिया है। यहाँ पर तो एक ही चिन्ह द्वारा भाई सबको दर्शा देना आ, था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे सबके लिए अलग अलग चिन्ह दिया, दिया हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं, जो भी चिन्ह दिया है उस चिन्ह के द्वारा हम लोग दर्शाएंगे। तो चलो यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि उत्तर प्रदेश की आपको राजधानी नगर को दर्शाना है, ये चिन्ह दिया है और नाम सहित, ठीक है। तो देखो इस प्रश्न में हम लोग की उत्तर प्रदेश की राजधानी नगर को इस चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाना है। तो भाई उत्तर प्रदेश की राजधानी सबसे पहले तो आपको मालूम होना चाहिए कहाँ है, तो लखनऊ। अब लखनऊ, अब यूपी के मैप में आप जाओ, भाई लखनऊ कहाँ पड़ता है, यूपी, उत्तर प्रदेश में पड़ता है।
तो उत्तर प्रदेश, ये हम लोग का ये जो बड़ा सा आपको दिख रहा है ना, ये हम लोग का उत्तर प्रदेश है। तो उत्तर प्रदेश में अब यहाँ लखनऊ कहाँ पड़ेगा, इस चीज़ को आपको मालूम होना चाहिए। अब भाई यहाँ पे आप लखनऊ दर्शा दोगे, इधर दर्शा दोगे तो फिर वो गलत हो जाएगा ना। आपको लखनऊ का एकदम एग्जैक्ट लोकेशन आपको मालूम होना चाहिए। हाँ, थोड़ा इधर उधर हो जाए कोई दिक्कत नहीं। तो लखनऊ देखो, ऐसी बात है ना कि जो यूपी है ना उसके बीचों बीच एकदम लखनऊ पड़ता है। लखनऊ यहाँ पे, हालांकि मतलब इधर पश्चिमी साइड से आ, कुछ इधर ही पड़ता है, ठीक है, यहाँ पे आपका पड़ता है, यहाँ पे आपका लखनऊ पड़ता है। तो ये किस चिन्ह द्वारा दर्शाना है, इस चिन्ह द्वारा। तो यहाँ आप ऐसे इसको बना दो सी, और ऐसे आपका ये ऐसे इसको ये जो चिन्ह दिया है इसको आप लोग बना दो, ठीक है। इस चिन्ह द्वारा आपको दर्शाना था और इसका आपका नाम भी लिखना था इसको। तो इसका नाम भाई उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, तो लखनऊ यहाँ पे लिख दो। और ये फर्स्ट प्रश्न का उत्तर है तो यहाँ पे लिख दो कि आप ये फर्स्ट का भाई उत्तर है और उत्तर क्या है, लखनऊ, ठीक है। ये आपका फर्स्ट प्रश्न का आंसर हो गया। बाकी आप ऐसे मतलब ऐसे भी कर सकते हो कि जैसे इसको ऐसे बाहर निकाल कर और आपने यहाँ लिख दिया कि फर्स्ट का उत्तर क्या है भाई, लखनऊ। लेकिन मैं कहूँगा कि इस ऐसे ये चिन्ह खींचकर बाहर लिखना बेटर नहीं रहेगा, आप यहीं पे लिख दो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है, वो अच्छा रहेगा, क्योंकि ये बाद में आपको दिक्कत करेगा ये। तो आप ऐसे ही लिखना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब कहोगे कि ये गाँव बाजू नहीं होगा तो नहीं होगा, मैप में थोड़ा देखो ये बहुत डार्क नहीं दिया होता है तो आसानी से जो लिखोगे आप यहाँ पे वो विजिएबल होगा, वो दिखेगा, ठीक। तो ऐसे ही आप करना है, बाकी ऐसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अब चलो यहाँ पे दोनों में से किसी एक प्रकार प्रकार से ही आप दर्शाना है, ऐसा नहीं कि आप दोनों प्रकार से दर्शा देना। अब चलो चलो इसको काट ही देता हूँ, नहीं तो कितने लोग लड़के समझेंगे कि ऐसे भी दर्शाना है ऐसे भी दर्शाना है, तो ऐसे केवल आपको दर्शाना है। उसके बाद अगला प्रश्न, नर्मदा नदी पर बना एक बांध, इस चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाना है। देखो नर्मदा नदी पे बना हमें बांध, अभी अभी रिसेंटली बांध बना है, मैं कई बार बता चुका हूँ, जिसका उद्घाटन हम लोग के जो प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी, उन्होंने किया था, ठीक है। तो नर्मदा नदी पे ऐसे तो बहुत सारे बीसन तीसन बांध बने हैं, लेकिन सबसे फेमस बांध अभी जो फेमस हो रहा है, ठीक है, वो हम लोग के गुजरात राज्य में बना है, ठीक है। कौन सा? वो आपका बना है आ, सरदार सरोवर बांध, ठीक है, सरदार सरोवर बांध। तो इसको आपको कैसे, नर्मदा नदी पे एक बना बांध, इस चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाना है। तो अब सरदार सरोवर बांध कहाँ स्थित है भाई, नर्मदा नदी पे, तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। तो वो है गुजरात में। गुजरात में नर्मदा नदी पे एक बांध बना है जिसका नाम है सरदार सरोवर बांध। तो नर्मदा नदी पे एक बना बांध, इस चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाना है, तो चलो उसको हम लोग दर्शाते हैं, सरदार सरोवर बांध जो गुजरात में स्थित है। बाकी इसके अलावा कोई भी यहाँ पे दर्शा सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपको आ, मतलब सरदार सरोवर बांध को ही दर्शाना है, कोई भी बांध किसी भी राज्य में दर्शा सकते हो, ऐसा नहीं कि ये स्पेसिफिक कोई राज्य बोल रहा है, ठीक ठीक है।
तो चलो यहाँ पे हमने चूज किया है सरदार सरोवर बांध, तो सरदार सरोवर बांध गुजरात में स्थित है, तो गुजरात में दर्शाते हैं। अब देखो आपको ये भी मालूम रहना चाहिए कि गुजरात में कहाँ स्थित है, क्योंकि ये हम लोग का मैप में तो यहाँ आएंगे तो ये हम लोग का गुजरात का ये पूरा पूरा यहाँ पे जो ये एरिया है ये गुजरात का है। तो गुजरात में यहाँ पे सरदार सरोवर बांध है, यहाँ पे है, यहाँ पे कि यहाँ पे कहाँ है, आप कहीं भी तो नहीं दर्शा सकते हो ना। तो देखो नहीं दर्शा सकते, तो कहाँ है सरदार सरोवर बांध? तो सरदार सरोवर जो बांध है ना यहाँ पे स्थित है, यहाँ पे, ठीक है। नर्मदा नामक एक जिला है वहीं पे, यहाँ पे गांव मुझे नहीं याद है कि किस गांव में, मतलब इसका स्पेसिफिक किसी गांव साइड में ये बांध बना है। तो यहाँ पे कोई गांव है, ठीक है, नर्मदा जिले में कोई गांव है वहीं पे स्थित है, तो यहाँ पे स्थित है, ठीक है। तो ये हमें सरदार सरोवर बांध इस चिन्ह द्वारा दर्शाना है, तो यहाँ पे आप दर्शा दो, यहाँ पे ऐसे ये दो आपका ऐसे सही का और ये आपका ये वाला, ठीक। आपने ये चिन्ह हमें दिया था, उस चिन्ह को आपने दर्शा दिया। और ये कौन सा बांध है भाई, तो सरदार सरोवर बांध, तो आप लिख दो नीचे। और सेकंड का उत्तर है तो आप यहाँ पे लिख दो कि ये सेकंड है और इसका आंसर है सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया सेकंड वाले प्रश्न का। अब चलो यहाँ पे अब हम लोग थर्ड वाले प्रश्न पे आते हैं। थर्ड वाला प्रश्न है कि दक्षिण भारत की एक प्रमुख नदी इस चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाना है। अब दक्षिण भारत की कोई भी नदी आप इस चिन्ह द्वारा, ठीक है, चाहे वो मतलब इधर कहीं भी पड़े, केरला में पड़े, तमिलनाडु में पड़े या कहीं भी पड़े, उसको आप दर्शा सकते हो। तो मतलब ऐसा नहीं कि मैं जो बताऊं वही आपको दर्शाना है, क्योंकि यहाँ दक्षिण भारत की कोई भी नदी, यहाँ मैं कोई स्पेसिफिक नदी नहीं बोला है, तो दक्षिण भारत की कोई भी नदी आप चूज कर सकते हो, दर्शा सकते हो। लेकिन भाई मैं, मैं आपको याद रखने को बताया था, ये प्रश्न को मैं कराया था, दक्षिण भारत की एक सबसे फेमस नदी है गोदावरी, ठीक है, गोदावरी, जिसे बूढ़ी गंगा के नाम से भी जाना जाता है या दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है। तो इसको आप लोग याद रखना, ये काफ़ी फेमस है दक्षिण भारत की नदी, ठीक है। अब देखो ये दक्षिण भारत की जो ये नदी है कई राज्यों में ऐसे तो बहती है, ठीक है, ल-, आ, लेकिन ये अंततः आकर, ठीक है, अंततः ये आकर, ठीक है, यह आंध्र प्रदेश, ये आपका ये आंध्र प्रदेश है, ठीक है। तो आंध्रा में आकर इधर यहीं से बंगाल की खाड़ी में चली जाती है, इधर से आती है महाराष्ट्र से होते होते तेलंगाना होते होते यहाँ चली जाती है बंगाल की खाड़ी में आंध्र प्रदेश से होते हुए। तो आप कहोगे कहाँ दर्शाऊं, तो कहीं भी आप एक किसी राज्य में दर्शा सकते हो, तो यहीं पे दर्शा सक-, दर्शा देते हैं, क्योंकि ये आप दक्षिण भारत में एकदम साफ नजर आ रहा है कि भाई ये दक्षिण भारत का राज्य है आं-, आंध्र प्रदेश, तो यहीं पे दर्शा देते हैं। तो देखो कुछ इ-, ऐ-, इधर से आती है और यहीं से इधर चली जाती है, ठीक है, यहाँ से आपका ये इसमें चली जाती है बंगाल की खाड़ी में। तो यहीं पे हम लोग चलो यहीं पे दर्शा देते हैं, किस चिन्ह द्वारा दर्शाना है, इस चिन्ह द्वारा, यानी इस वाई टाइप का ये चिन्ह है, इस चिन्ह द्वारा दर्शाना है। तो यहाँ पे दर्शा देते हैं, हाँ कि भाई ये, ये चिन्ह हो गया। तो ये क्या चिन्ह दर्शा रहा है कि हाँ यहाँ पे आपकी कौन सी नदी है भाई, ये दक्षिण भारत की कोई एक नदी को दर्शाया गया है इस चिन्ह द्वारा, और कौन सी नदी को दर्शाया गया तो हमें नाम भी लिखना है। और चौथे प्रश्न का ये उत्तर है थर्ड का, तो यहाँ पे लिख दो कि हाँ ये थर्ड का उत्तर है। और कौन सी ये नदी है भाई, तो आप लिख दो कि भाई ये गोदावरी नदी है, ठीक है, गोदावरी नदी, या केवल गोदावरी भी लिख दो तो आपका काम हो जाएगा। तो ये आपका थर्ड का उत्तर हो गया। उसके बाद चौथा प्रश्न है कि भारत के किसी एक जूट उत्पादक राज्य का नाम इस चिन्ह द्वारा दर्शाना है। तो देखो जूट उत्पादक राज्य, जूट उत्पादक राज्य में कई सारे आपके राज्य आ जाएंगे, आपका बिहार भी आ जाएगा, असम भी आ जाएगा, उड़ीसा, मेघालय, पश्चिम बंगाल, कई सारे राज्य आ जाएंगे। लेकिन सबसे फेमस जो राज्य है जूट उत्पादन में और हमारे देश का सबसे पहला जो सबसे अधिक उत्पादन करता है वो है पश्चिम बंगाल, ठीक है। तो पश्चिम बंगाल आपको लोग याद रखना, भारत का एक प्रमुख या सबसे बड़ा जूट उत्पादक जो राज्य है वो है पश्चिम बंगाल। तो चलो इसको पश्चिम बंगाल में ही दर्शा देते हैं, क्योंकि हमें किसी भी राज्य का नाम यहाँ पे लिखना है। भारत के किसी एक जूट उत्पादक राज्य का हमें नाम लिखना है इस चिन्ह द्वारा दर्शाकर। तो भाई पश्चिम बंगाल को ही हम ले लेते हैं। तो पश्चिम बंगाल कहाँ है भाई? तो पश्चिम बंगाल अभी पिछले मैप में आपको बताया कि पश्चिम बंगाल ये जो है ना, ये पश्चिम बंगाल, ये बांग्लादेश है भाई, और ये जो ये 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 बांग्लादेश का और ये पश्चिम बंगाल का बॉर्डर है। तो ये आपका पश्चिम बंगाल है, इधर से आता है पतला पतला देखो निकल कर ये पतला पतला यहाँ, यहाँ तक इसका बॉर्डर है पश्चिम बंगाल का। ये देखो ये इसका, ये देखो ये पश्चिम बंगाल का ये पूरा पूरा ये बॉर्डर है, और एक तरफ से ये बांग्लादेश का, बांग्लादेश से पूरा पूरा मतलब इसका बॉर्डर सटा हुआ है, ठीक। तो ये पश्चिम बंगाल है। अब पश्चिम बंगाल में आप कहाँ दर्शाओगे? कहीं भी दर्शा सकते हो, क्योंकि पूरे पश्चिम बंगाल में तो ही जूट उत्पादन होता है। तो कहीं भी आप मान लो यहीं पे ही दर्शा दो, यहाँ पे दर्शा दो, यहाँ पे, तो कहीं भी अब इसको दर्शा सकते हो। तो किस चिन्ह द्वारा? इस चिन्ह द्वारा। तो देखो वाई वाई टाइप का ये है ऐसे, उसके बाद ओके ये ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है, इस टाइप का है, और ये कोष्ट में है, नहीं वर्गाकार में बंद है। ये देखो ऐसे इसको आपने दर्शा दिया। अब इसका आपको ये बाउंड्री आपको नहीं दर्शाना है, ठीक है, बाउंड्री आपको हाईलाइट नहीं करना है, मैं कह चुका हूँ पहले ही, ठीक। तो चलो अब इसको हम लोग क्या करते हैं कि इसका नाम लिख देते हैं भाई। तो ये राज्य का नाम लिख देते हैं भाई, क्योंकि हमें कोई राज्य बताना था और ये चौथे प्रश्न का आंसर है, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ फोर्थ, और ये हम लोग का पश्चिम बंगाल, ऐसा आप लिख दो, काम आपका हो गया, ठीक है। अब किसी कोई लड़का कहेगा कि भाई सर इसको ऊपर लिखे कि इसको नीचे लिखे कि इधर लिखे, इधर, कहीं भी लिख सकते हो। ऐसा नहीं कि ये इसके नीचे ही आपको इसको लिखना है, इसके साइड में भी आप लिख सकते हो। हाँ कोशिश करना कि इसके पास लिखो, ऐसा नहीं कि ये यहाँ दर्शाए और यहाँ इसको लिख दो, ठीक है, इसके पास ही रखना। सिंपल, कोई डाउट नहीं। आशा करता हूँ सारा का सारा डाउट आपका इस वीडियो में क्लियर हो गया होगा। एक तरह से ये वीडियो मुझे केवल मैप पे बनानी चाहिए थी, लेकिन चलो कोई दिक्कत नहीं, आ, क्योंकि ये पहली वीडियो है मेरी मैप की, तो इसलिए इसमें मैं टाइम ले रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा टाइम मैंने ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है। चलो, क्योंकि इस एक वीडियो के कारण आप सारा का सारा मैप आप दर्शा लोगे। अब यहाँ पे अंतिम जो प्रश्न है उसको हम लोग दर्शाना सीख लेते हैं। अंतिम प्रश्न है चौथे के बाद पांचवा, ठीक है। अब चलो भाई, तो इस, इसको दर्शाते हैं और इस वीडियो को हम लोग एंड करते हैं। तो देखो, भारत का कोई एक परमाणु ऊर्जा केंद्र इस चिन्ह द्वारा नाम सहित आपको दर्शाना है। तो भारत का कोई भी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र, बहुत सारे परमाणु ऊर्जा केंद्र है आपका, कलपक्कम परमाणु ऊर्जा केंद्र जो तमिलनाडु में स्थित है, नरौरा, हाँ नरौरा आप याद रखना, यही याद रखना। ये प्रश्न पूछा जाता है ऐसे ही कि भारत का कोई एक परमाणु ऊर्जा केंद्र और चिन्ह दे कि इस चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाना, तो आप नरौरा परमाणु ऊर्जा केंद्र याद रखना हमेशा, नरौरा परमाणु ऊर्जा केंद्र या ऊर्जा संयंत्र। अब देखो ये आपका, मैंने ये क्यों बोला कि इसी को याद रखना, क्योंकि ये हम लोग के यूपी में ही स्थित है, उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश में I think Bulandshahr के पास, ठीक है, बुलंदशहर के पास ये स्थित है, बुलंदशहर के पास नहीं, बुलंदशहर जिले में ही स्थित है। तो इसलिए ये आपको याद रखना बेटर होगा। अब मैं कल कलपक्कम आपको बता दूं तो एक तो नाम उल्टा है, कलपक्कम आप नाम भी भूल जाओगे, और ये तमिलनाडु में पड़ता है तो दिक्कत होगी आपको। इसलिए यूपी में ये भारत का कोई भी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र बोल दे तो भाई नरौरा परमाणु ऊर्जा केंद्र ये उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में स्थित है। अब उत्तर प्रदेश में आपको इसको दर्शाना पड़ेगा, तो उत्तर प्रदेश में बुलंदशहर कहाँ पड़ता है, तो ये देखो यहाँ पे ये ये छोटा सा ये आपको जो दिख रहा है ना, ये ये दिल्ली है, इसके यहाँ पे नीचे यहाँ पे यहाँ पे बुलंदशहर पड़ता है, तो यहीं पे आप दर्शा दो यहीं पे। अब किस चिन्ह द्वारा दर्शाना है, यहाँ पे हमें चिन्ह दिया कि इस चिन्ह द्वारा, तो थोड़ा ऐसे है, मतलब ये क्रिसमस का पेड़ जैसे ऐसे आप बना दो, तीन ठे, कितना तीन ठे ना बनाना है, तो जो भी है मतलब ऐसे आप, मैं जल्द जल्द बना दे रहा हूँ, आपको अच्छे से बनाना होगा, और ऐसे इसको वर्ग में कर दो, ये आपने दर्शा दिया। अब ये क्या है हम लोग का, ये परमाणु ऊर्जा केंद्र हम लोग दर्शा रहे हैं, कौन सा, नरौरा परमाणु ऊर्जा केंद्र। तो भारत का कोई एक परमाणु ऊर्जा केंद्र नाम सहित चिन्ह और नाम सही दर्शाना था, तो ये नरौरा परमाणु ऊर्जा केंद्र, तो इसको लिख दोगे। और चौथे प्रश्न का पांचवें प्रश्न का उत्तर है, तो आप यहाँ लिख दोगे ये पांचवें प्रश्न का उत्तर है यानी भी, और ये क्या है, ये है हम लोग का नरौरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र या ऊर्जा केंद्र, ऐसे आपको नाम लिख देना है, आपका इस प्रश्न का उत्तर भी हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार हमने इसमें भी जो ये पांचों था उसको मानचित्र में दर्शा लिया। तो इस एक तरह से इस वीडियो के माध्यम से एक तो हम लोग का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का मानचित्र में दर्शाना भी हमने एक तरह से सॉल्यूशन भी कर लिया, और ये वीडियो में काफ़ी लंबा ले लिया, धीरे धीरे आपको सारी चीज़ें बताया, तो इससे आपको आइडिया भी लग गया होगा कि चीज़ों को मानचित्र में कैसे दर्शाया जाता है, कैसे हम लोग मानचित्र में आ, कोई भी कोई भी चीज़ दर्शाएं। ठीक है, तो आपको थोड़ा प्रैक्टिस की ज़रूरत है और आपका यहाँ से दस मार्क फिक्स हो जाएगा। ये काफ़ी नॉर्मल प्रश्न होता है आपका, मतलब सीख जाओगे ना तो आसानी से दस मिनट के अंदर ये दोनों मैप आप भर लोगे आसानी से, पाँच मिनट एक पे, पाँच मिनट एक पे, दस मिनट में आप लोग पूरा पूरा चीज़ें भर लोगे। ठीक है, तो चलो, तो ये रहा पूरा पूरा ये हम लोग का जो ये पेपर कोड था social science यानी सामाजिक विज्ञान का दो हज़ार तेईस का आठ सौ पच्चीस ई एक्स, इसका एम सी क्यू का सोल्यूशन और साथ में जो मानचित्र वाले प्रश्न है उसके सोल्यूशन के साथ मानचित्र में हमने दर्शा भी दी, दर्शा भी लिया। बाकी सब्जेक्टिव प्रश्न का जो उत्तर है इसका मैं आपको बता रहा हूँ कि जल्द ही मैं आपको पीडीएफ सहित अच्छे से लिख रहा हूँ, तो हमारी एप्लीकेशन UPMSP study पे आ, मिल जाएगा। तो ये एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लेना गूगल प्ले स्टोर से, ये आपको ऐप मिल जाएगी। आ, इसमें बहुत सारी आ, मतलब हमने चीज़ें ऐड कर रखी है आपके स्टडी से रिलेटेड, तो आप जाकर देख लेना वीडियो। ठीक है, हाँ चलो बाकी आ, मैं मिलता हूँ आपसे इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में। चूँकि ये थोड़ी वीडियो लंबी हो गई, लेकिन कोई दिक्कत नहीं यार, हमने आ, ये मैप वाले में ज़्यादा टाइम ले लिया, बार बार मैं कह रहा हूँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टाइम ले लिया, तो कोई दिक्कत नहीं। एक बार देखो कोई भी चीज़ सीखो, एक बार सीख लो, अच्छे से सीख लो, चाहे एक घंटे के जगह पे आपको दो घंटे देना हो, लेकिन एक बार आपने उस चीज़ को सीख लिया भाई तो उससे रिलेटेड जो भी चीज़ है आप कर लेते हो। मैं जानता हूँ कोई भी कर लेगा, तो पहली बार सीखने में टाइम लगता है, इसलिए मैंने इस वीडियो को थोड़ा लंबा कर दिया। चलो बाकी मैं मिलता हूँ आपसे इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।